दोस्तों आप लोगों की मेहनत रंग लाई और रीटेस्ट होगा 1563 कैंडिडेट्स को, यानी 1560 कैंडिडेट्स का रीटेस्ट होने वाला है। आपके लिए बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आई है, इस बीच में आई है। 23 जून को होने वाले हैं रीटेस्ट एग्जामिनेशंस 1563 बच्चों का। तो कहने का मतलब यह है कि आप लोगों का जो मेहनत था, मीडिया का मेहनत था, मेन स्ट्रीम के मीडिया नहीं, यूट्यूब वाले मीडिया और इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट जो थे, जिसको नीट पे इतना बवाल मचाए और सही में जेन्युइन क्वेश्चंस उठाए, उन सभी के लिए खुशी की खबर है, सारे बच्चों के लिए खुशी की खबर है। 23 जून को री एग्जाम होने वाला है और इतने जो टॉपर्स आए हैं, इतना रैंक जो गड़बड़ हुआ है, ये गड़बड़ जो रैंक है इसमें सुधार होगा। लेकिन फिर भी एक बहुत बड़ी मुद्दा है कि जो शिक्षा मंत्रालय है उन्होंने कहा कि नीट का जो पेपर है वो लीक नहीं हुआ है, एजुकेशन मिनिस्टर जो है वो रिजेक्ट किए हैं। तो कहने का मतलब ये है कि रिजेक्ट जो किए हैं इसमें भी मेहनत होना चाहिए। किसके द्वारा? अगर सरकार जो है वो पुलिस जो वेरिफिकेशन कर रही है, patna police, उस पर थोड़ा नज़र डाले और जो पकड़े गए हैं बच्चे और एक दिन पहले उनको पेपर रटवाया गया था, यूपी से पेपर लाया गया था, इसके लिए कई वीडियो मैंने अपने चैनल पे ऑलरेडी बनाए हैं और पुलिस जो है वो आपको बिल्कुल पकड़ ली है और पुलिस ने इन्फॉर्म भी किया है कि ये लोग दूसरे के जगह पर बैठ के एग्जाम्स दे रहे थे, बहुत सारे ऐसे पेपर एक दिन पहले मिल गया था, patna police ने यह कंफर्म किया है, इसीलिए अरेस्ट हुए हैं। तो एक तो बहुत बड़ी मुद्दा है कि जो रैंक में गड़बड़ी हुई थी, इतने टॉपर्स एक साथ आ गए थे, उन पे बहुत बड़ा विचार हुआ है और इतने PIL file किए गए थे अलग अलग बच्चों से, अलग अलग ग्रुप से। इसमें अलख पांडे जी का भी हाथ है, खान सर का भी हाथ है कि इन्होंने सही मुद्दा उठाया। ये नहीं कि पॉलिटिकल मुद्दा था, ये सही मुद्दा था, देश के हित की मुद्दा था। जो स्टूडेंट्स गरीब है, जिनके पास करोड़ों पैसे नहीं है, वो अच्छे मेडिकल कॉलेज में जाएंगे तो पैसे कम लगेंगे। और रैंक एक ही बार 67 फर्स्ट रैंक आ गया, 46 ही जनरल सीट्स है, तो कैसे सबको रैंक 1 वालों को भी एम्स नहीं मिलेगा? ये कैसा मतलब एग्जाम्स हुआ है, कैसे इवेल्युएशंस हुआ है? तो नीट का क्वेश्चन पेपर लीक तो हुआ है, ये तो patna police कंफर्म की थी कि हुआ है, लेकिन फिर भी अगर बीच में कुछ चीज़ें बदल दिया जाए या न्यूज़पेपर में चीज़ें बदल दी जाए या जो भी FIR हुआ उसका बदल दिया जाए तो अलग सी बात है। लेकिन आपने देखा सबने कवर किया था कि नीट का पेपर लीक हुआ है, patna police ने अरेस्ट भी किया था, दरभंगा से अरेस्ट किया था, नालंदा से अरेस्ट किया था, उसके बाद गुजरात से अरेस्ट हुए थे, राजस्थान से अरेस्ट हुए थे, हरियाणा में भी हुआ था। तो कहने का मतलब ये है कि नीट परीक्षा में हंगामा तो बच्चों ने किया है, जिसके वजह से ये री एग्जामिनेशन 23 जून को होने वाले हैं, लेकिन ये काफ़ी नहीं है। और पेपर लीक का जो एलिगेशंस है ये प्रूफ होगा नहीं होगा ये तो पुलिस बताएगा। जो न्यूज़ मीडिया में छपी थी वो मैंने बताने की कोशिश की है। बाकी आप लोग होशियार हैं, आप लोग जानते हैं कि पेपर लीक हुआ है नहीं हुआ है। जब तक सरकार के जो एजेंसीज है वो कंफर्म नहीं करती है और सरकार की जो पुलिस है वो कंफर्म नहीं करती है, तब तक कुछ कहा नहीं जा सकता कि पेपर लीक हुआ है या नहीं हुआ है। बाकी मीडिया ने छापा था, अरेस्ट भी हुए थे। अब बाद में बयान बदल दिया जाए और केस बदल दिया जाए तो अलग सी बात है, लेकिन जितनी भी देश की मेन स्ट्रीम मीडिया कम से कम कुछ हद तक तो ज़रूर छापा था, जिसका स्क्रीनशॉट, जिसका मैं वीडियो फुटेज इस वीडियो में लगाया हूं। इन सभी मीडिया को मेरे तरफ से धन्यवाद। और देश के जो युवाओं हैं, 23 लाख के आसपास युवा जो हैं वो इस बार अपीयर हुए थे नीट में, उन सभी के लिए खुशी की खबर है कि कुछ तो हुआ है, लेकिन अभी कंफर्म और कंप्लीट जो सॉल्यूशन है वो नहीं मिला है। तो री एग्जामिनेशन तो होगा, ये तो हो गया है, री नीट होगा, नीट का एग्जाम फिर से होगा फॉर 1563 कैंडिडेट्स। और in its hearing, apex courts also allowed the proposal of cancel the existing scorecards of the affected candidates. अब जो काउंसलिंग होगा वो भी जब तक ये चीज़ें क्लियर नहीं होता है काउंसलिंग नहीं होगा। तो student, the Lucknow bench of Allahabad High Court ask National Testing Agency to produce original records of student who has alleged she is yet to get her NEET result. Student, parents, educators सब जो परेशान थे, सबकी परेशानी का जो सबब है वो कम हो गया है। In press conference conducted last week, NTA director general pointed out that decision to give grace marks was taken as per the committee recommendation. ये भी बड़ी बात थी कि जो इसके हेड्स हैं एनटीए के, उन्हीं को जांच एजेंसियों को जो चेक करना है वो लगाई गई थी। तो कहने का मतलब है कि चीज़ें जो हैं थोड़ी सी गड़बड़ नज़र आ रही है, लेकिन अभी आगे और भी कोर्ट में चीज़ें चलेगी। दूध का दूध पानी का पानी होगा। आप लोग निराश ना हो, आप लोग हताश ना हो। युवा देश की रीढ़ की हड्डी है। जब तक युवा सशक्त नहीं होंगे, एजुकेटेड नहीं होंगे, मजबूत नहीं होंगे, एजुकेशनली, इमोशनली, मेंटली, फिजिकली, हर साइड से सोशली स्ट्रॉन्ग नहीं होगा तो देश कैसे तरक्की करेगा। तो देश की तरक्की के लिए हम वीडियो बनाते हैं। देश के तरक्की के लिए इतने कोर्ट में केसेस होते हैं, एजुकेशन से लेके, पेपर लीक से लेके, जॉब के पेपर्स लीक के लेके, एग्जाम्स के पेपर लीक के लेके, तो ये सब देश के हित की बात करते हैं, क्योंकि हर बच्चे का, एक बच्चे का भी हक मारा ना जाए और हर एक बच्चे को बराबर अपॉर्चुनिटी मिले। तो दोस्तों इसी बुलेटिन के साथ मैं इस बुलेटिन को रैप अप करता हूं। बाकी लोग कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय ज़रूर बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक you take good care of yourself. जय हिंद, जय भारत।